इस वक्त की बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर के जवाहर टनल के पास जोरदार धमाका हुआ। उस वक्त ये धमाका हुआ उस वक्त हाईवे पर C R P F का काफिला गुजर रहा था, तभी सेंट्रो कार में सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। हालांकि अभी जांच हो रही है इसके पीछे कोई आतंकी साजिश थी या सिर्फ ये एक हादसा है। इनिशियल जानकारी के मुताबिक जो जवाहर टनल है उसके ठीक पास में बनिहाल का जो एक्सेस है वहीं पर एक सेंट्रो कार जिसके अंदर सिलेंडर था, सिलेंडर ब्लास्ट हुआ। उसी दौरान C R P F का कॉन्वे जिसमें करीब चालीस गाड़ियाँ थी वो वहां से गुजर रहे थे। उसके तुरंत बाद ही गाड़ियों को मूव किया गया क्योंकि सिलेंडर ब्लास्ट है, इसे गंभीरता से देखा जा रहा है। पिछले दिनों खुफिया जानकारी भी मिली थी आतंकी सिलेंडर ब्लास्ट प्लान कर रहे हैं C R P F के व्हीकल को निशाना बनाने के लिए। इसी को देखते हुए मामले को गंभीरता से जांच चल रही है। पूरे एरिया को बॉर्डन कर दिया गया है। सेंट्रो कार की आइडेंटिटी क्या है उसको भी खंगाला जा रहा है। मौजूदा लोगों से भी जानकारी ली जा रही है जिन्होंने इस घटनाक्रम को देखा था। अभी तक जांच चल रही है। आतंकी हमले की आशंका से भी इसको जोड़कर देखा जा रहा है इस घटना को।